Good afternoon all of you. Welcome to Embibe Achieve Bank and Insurance Exam YouTube channel. I am your maths mentor Prabal Lavaniya. कैसे हैं आप सभी लोग? Good afternoon all of you. जल्दी से सभी लोग जुड़ जाइए, आज का session बेहतरीन होने वाला है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि किसी भी banking exam के Prelims में आप कैसे 30 प्लस क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं और इवन 30 प्लस मार्क्स ला सकते हैं Maths में, राइट। तो स्टार्ट करते हैं। Scoring 30 plus in every banking exam prelims can be challenging, but a good quant strategy can help you to achieve the goal. मतलब 30 प्लस क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है, इवन स्कोर भी कर सकते हैं, बट एक प्रॉपर स्ट्रेटजी के साथ। तो कुछ टिप्स हैं जो मैं आपको दूंगा, उन टिप्स के थ्रू आप अपने परफॉर्मेंस को एनहेंस भी कर पाएंगे और 30 प्लस नंबर आप ला पाएंगे इन सभी चीज़ों को फॉलो करने के बाद। सबसे पहली चीज़ है लर्न द बेसिक्स। तो आपको बेसिक्स क्लियर करने हैं, कॉन्सेप्ट क्लियर करने हैं, और जैसा कि मैंने पहले भी बोला था कि कॉन्सेप्ट वाइज या बेसिक से हर चैप्टर के कम से कम 20 से 25 क्वेश्चन, 30 क्वेश्चन मिनिमम करके रखिए और मैक्सिमम 100 क्वेश्चन हर टॉपिक से करके रखिए। Before you start practising complex problem, मतलब ज़्यादा टफ टफ क्वेश्चंस करें, लेकिन उससे पहले आपको छोटे छोटे क्वेश्चंस, कॉन्सेप्ट वाइज क्वेश्चंस को बिल्ड करने के लिए बेसिक्स को क्लियर करना ज़रूरी है, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन से आपका फाउंडेशन बनेगा, फिर वो क्वेश्चंस में जो सिंपल क्वेश्चंस के कॉन्सेप्ट है अप्लाई करके आप थोड़े मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन कर पाएंगे, फिर उसके बाद हाई लेवल के क्वेश्चन कर पाएंगे, राइट। चलिए, क्रिएट अ स्टडी प्लान। एक पर्टिकुलर स्टडी प्लान बहुत ज़रूरी है। Allocate a fixed amount of time every day to practice quant problem. Quant problem के लिए एक पर्टिकुलर टाइम अपना अलॉट करके रख लीजिए, एक टाइम ले लीजिए कि इस टाइम पे ही मेरे को क्वेश्चंस को करना है और इतना पढ़ना है, ये टॉपिक डेली बेसिस पे मेरे को करने हैं, variety of questions. Start with easy problem, gradually move to the more challenging one. Easy से स्टार्ट करिए, then moderate, then difficult, right. Time management, जैसे कि आपको पता है कि 20 मिनट में अगर आपको 35 क्वेश्चन करने हैं Prelims में Maths के, तो ज़रूरी है कि टाइम को पर्टिकुलरली मैनेज किया जाए, टाइम अच्छे से मैनेज किया जाए, क्योंकि अगर आपने टाइम मैनेज नहीं किया तो कहीं ना कहीं क्वेश्चन छूट जाएंगे और आपका टाइम खत्म हो जाएगा। तो फोकस आपका ये रहना चाहिए कि 20 मिनट में एटलीस्ट मैं हर क्वेश्चन को विजिट कर लूं, जिससे मेरे को बाद में ये ना लगे कि शायद वो 10 क्वेश्चन में से एक आध क्वेश्चन मेरे से बन जाता, शायद वो 10 क्वेश्चन जो मैंने छोड़े या विजिट नहीं कर पाया उनमें से वो दसों क्वेश्चन बन जाते, हो सकता है मेरा स्कोर आगे पहुंच जाता। इसलिए टाइम को मैनेज करके, प्रैक्टिस करके आप टाइम को मैनेज करेंगे और उसके बाद आपका 30 प्लस स्कोर आने लगेगा, लेकिन टाइम मैनेजमेंट ज़रूरी है।
ठीक है, इसके बाद बात करें practice with mock test. Mock test आपके मेडिसिन की तरह है, जैसे हम अगर किसी चीज़ की मेडिसिन ले रहे हैं तो हम मेडिसिन को कभी बीच में नहीं छोड़ सकते, क्योंकि अगर मेडिसिन बीच में छोड़ दी गई तो बीमारी बढ़ जाएगी। सेम इसी तरीके से मॉक टेस्ट होते हैं कि आप बीच में नहीं छोड़ सकते, इनको रेगुलर बेसिस पे आपको पढ़ना होता है। ठीक है, तो मॉक टेस्ट आपके वीकनेस को स्ट्रेंथ में बदलते हैं, और अगर कोई चीज़ आपकी वीक है और आपको नहीं पता पड़ रहा है तो मॉक टेस्ट के थ्रू पता पड़ता है। जब आप मॉक टेस्ट देते हैं और वो क्वेश्चंस आपसे नहीं बनते, फिर आप उनकी तैयारी दोबारा से शुरू करते हैं तब। ठीक है, लर्न शॉर्टकट। देखिए यार, Prelims में शॉर्टकट का यूज़ होता है। हाँ, मेंस में मैं मान लेता हूँ कि मेंस में शॉर्टकट यूज़ नहीं होते, मेंस में इतना शॉर्टकट का रोल नहीं है, बट Prelims में बहुत है। Prelims में शॉर्टकट ही शॉर्टकट है आपके। जितना ज़्यादा आप शॉर्टकट पढ़ लेंगे उतना ज़्यादा आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ेंगे, क्योंकि वहाँ पर टाइम कम है, क्वेश्चन ज़्यादा है, और कम टाइम में जब ज़्यादा क्वेश्चन करने हो तो एग्जामिनर का भी माइंडसेट होता है कि यार चलो इसको शॉर्टकट के थ्रू कराए जाए questions, right. Review previous year paper, previous year के पेपर जो है आपके, उनका रिव्यू लीजिए, उनको देखिए एक बार कि उन क्वेश्चंस कैसे क्वेश्चंस आए थे, किस टाइप के क्वेश्चंस बार बार पूछे जा रहे हैं, क्या पैटर्न है, कौन सा ऐसा पैटर्न है जो रिपीटेड है, इन सभी चीज़ों को आपको देखना है। ठीक है, कैलकुलेशन और स्पीड मैथ्स, आपको पता है कि यार Prelims में number series, simplification, approximation, quadratic equation, इन सब का लगभग 10 से 15 क्वेश्चन का सेट आता है। इन सबको मिला के 10 से 15 क्वेश्चन। अगर 35 में से 10 से 15 क्वेश्चन एक ही पर्टिकुलर टॉपिक से या एक ही मतलब कॉन्सेप्ट पे आ रहे हैं, स्पीड मैथ्स पे या कैलकुलेशन पे, तो कहीं ना कहीं उसका वेटेज एक बहुत अच्छे लेवल पे होता है, राइट। इसके बाद जो नए मेथड है आपके क्वेश्चंस को सॉल्व करने का, वो हमेशा अपडेट रहिए, जितना हो सके एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश करिए। जब आपके पास टाइम है, जब आप प्रिपेयर कर रहे हैं, तो अगर किसी क्वेश्चन में आपको ज़्यादा टाइम लग रहा है, किसी क्वेश्चन में आपको ज़्यादा टाइम लग रहा है, तो उस क्वेश्चन के कोशिश करिए कि उसका शॉर्टकट ढूंढ के शॉर्टकट लेवल पे क्वेश्चंस करे जाए, राइट। तो ये सभी मेथड अगर आप फॉलो करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं कंसिस्टेंसी के साथ, तो आप अपना स्कोर 30 प्लस कर सकते हैं। 30 प्लस क्वेश्चंस आप स्कोर कर पाएंगे, इवन 30 प्लस आप नंबर भी स्कोर कर सकते हैं। और इवन लास्ट ईयर तो मैंने ये भी देखा कि बहुत सारे स्टूडेंट 35 में से 35 नंबर भी लेके आए, राइट। तो चलिए, वेरी गुड, आई होप ये सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। अगर session अच्छा लगा तो session को लाइक ज़रूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट session में, तब तक के लिए thank you, have a nice day, best of luck, thank you so much.